नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे Bihar में जारी सियासी घमासान को लेकर। Bihar में विधानसभा चुनाव परिणाम के बाद नए राजनीतिक समीकरण के संकेत दिए थे, जिसके रास्ते अब राजनीतिक पार्टियां चलती दिख रही है। अगर हम बात JDU की करें तो JDU चुनाव से ठीक पहले यह दावा कर रही थी कि Bihar के सभी जातियों में हमारी पैठ है, लेकिन विधानसभा चुनाव के बाद जिस तरह से पार्टी का प्रदर्शन रहा, उसके बाद से पार्टी अपने एक नए समीकरण पर विचार कर रही है। बताया जा रहा है कि JDU अब एक बार फिर से Luv-Kush समीकरण के भरोसे आगे बढ़ने पर विचार कर रही है। JDU को अब इस बात का अंदेशा साफ साफ हो गया है कि आने वाले समय में अगर राजनीति में मजबूती से टिके रहना है तो एक खास समीकरण के साथ आगे बढ़ना होगा। फिलहाल JDU के सामने Luv-Kush समीकरण के अलावा और कोई रास्ता दिख नहीं रहा है। JDU ने आरसीपी सिंह को राष्ट्रीय अध्यक्ष और उमेश कुशवाहा को प्रदेश अध्यक्ष बनाकर ये मैसेज दे दिया है। भाजपा विधानसभा चुनाव में बड़ी पार्टी के तौर पर तेजी से उभरी है और आने वाले समय में भाजपा की नज़र Bihar की गद्दी पर है। Bihar की सियासत के बारे में कहा जाता है कि कोई भी राजनीतिक पार्टी अकेले अपने दम पर सत्ता की कुर्सी पर काबिज नहीं हो सकती। यह बात Bihar के सभी राजनीतिक पार्टियों को पता है। Bihar विधानसभा चुनाव 2020 में जिस तरह से BJP का प्रदर्शन रहा, ऐसे में BJP चाह रही है कि वह Bihar में अकेले सत्ता की कुर्सी पर काबिज हो जाए, लेकिन इस रास्ते पर पहुंचने के लिए उन्हें MY समीकरण का सहारा लेना होगा। इसके लिए BJP ने अपनी कवायद तेज कर दी है। राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि BJP में Bihar में यादवों पर अपनी साख बनाने के लिए Nityanand Rai को केंद्र में मंत्री बनाया, फिर Bhupendra Yadav को Bihar BJP का प्रभारी बनाया। इसके बाद से raamasoorat ray जैसे प्रभावशाली Yadav नेता को मंत्री बनाया। इसके बाद अब राजद के पूर्व सांसद Sitaram Yadav को अपनी पाले में कर लिया है। ऐसे में यह कहा जा रहा है कि BJP Yadav वोटरों को अपनी ओर खींचना चाह रहा है, जिससे कि वह MY समीकरण में बाई को मजबूत कर सके। इसी कड़ी में JDU भी अपनी साख को मजबूत करना चाह रहा है, लेकिन JDU अपने पाले में जीते हुए विधायकों को ला रही है। लेकिन BJP सुनियोजित तरीके से एक जाति विशेष के नेताओं को अपनी ओर खींचने का काम कर रही है, जिससे कि वह बाई को मजबूत कर सके। BJP ने पहले Nityanand Rai को प्रदेश अध्यक्ष की राजनीति में आगे बढ़ाया, उन्हें प्रदेश अध्यक्ष बनाया। इसके बाद केंद्र में गृह मंत्री बनाया। अब वह Bihar BJP के चेहरा है। इसी कड़ी में BJP अब बाई के साथ ही एम को भी अपने पाले में साधने की कोशिश कर रही है। Shahnawaz Hussain को Bihar भेजने का फैसला भी इसी कड़ी का माना जा रहा है। जानकारों का कहना है कि अभी किसी भी दल में मुस्लिम समुदाय से आने वाला कोई भी ऐसा नेता नहीं है जिसकी तुलना Shahnawaz Hussain के कद से किया जा सके। सीमांचल विधानसभा चुनाव के दौरान Asaduddin Owaisi की पार्टी AIMIM ने महागठबंधन के 5 सीटें छीनी और 2 दर्जन सीटों पर उसे नुकसान पहुंचाया। महागठबंधन को लगे इस तगड़े झटके से BJP ने सबक लिया। इसका मतलब हुआ कि अगर कोई मजबूत मुस्लिम नेता हो तो राजद के माई समीकरण में सेंध लगाया जा सकता है। BJP ने इसी का फायदा उठाते हुए Shahnawaz Hussain को Bihar में सक्रिय करने की राजनीति बनाई। आपको बता दें कि Shahnawaz Hussain किशनगंज और भागलपुर से सांसद रहे हैं। सूत्रों की माने तो आने वाले दिनों में राजद के लिए माई को मजबूत आधार देने वाले कई अन्य नेताओं को BJP अपने में शामिल कर सकती है। कुछ दिन पहले हुए BJP मिलन समारोह में Bhupendra Yadav ने कहा था कि अभी तो अंगड़ाई है, बाकी पूरी लड़ाई है। Bihar और Bihar की जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।